क्या लोकसभा चुनाव 2024 से पहले Congress में शामिल होंगे बहुजन समाज पार्टी से निलंबित सांसद danish ali लोकसभा के सदस्य हैं। Congress के टिकट पर चुनाव लड़ने की तैयारी में है danish ali. ऐसी चर्चाएं हैं। क्या Congress danish ali पर दाव लगाएगी, यह बड़ा सवाल है। क्या अमरोहा लोकसभा सीट से danish ali को चुनावी मैदान में उतारेगी Congress, ये भी बड़ा सवाल है। सपा Congress के गठबंधन से कई दलों के समीकरण तो बिगड़े हैं, इसमें कोई संदेह नहीं है। अब danish ali को लेकर क्यों सवाल उठ रहे हैं और danish ali क्या अब Congress के साथ आगे पारी खेलेंगे, ये सारे सवाल इसलिए भी लाजमी हो जाते हैं क्योंकि चुनाव से पहले हर एक सीट का महत्व है और danish ali बीएसपी के सांसद हैं, लोकसभा में और पार्टी से निष्कासित है। दरअसल उत्तर प्रदेश में Congress और सपा के गठबंधन पर मोहर लग गई है। इसके साथ ही अमरोहा लोकसभा सीट Congress के खाते में चली गई है। सपा और Congress के गठजोड़ ने राजनीतिक गलियारों में एक बार फिर से हलचल मचा दी है। आपको बता दें कि बुधवार को सपा और Congress ने गठबंधन होने की घोषणा भी कर दी। अमरोहा समेत सत्रह लोकसभा सीट Congress के खाते में चली गई। सपा Congress के बीच गठबंधन होने के बाद कई सीटों पर अब सियासी जो हलचल है वो बढ़ती दिखाई पड़ रही है। इसके साथ ही अमरोहा लोकसभा सीट पर नई चुनावी बिसात है। सपा Congress के बीच गठबंधन होने के बाद अमरोहा लोकसभा सीट एक बार फिर चर्चा का विषय है। कहा जाए तो जिले में सपा के सहारे Congress को एक तरह से संजीवनी मिल गई, लेकिन Congress किस पर दाव खेलेगी यह हर किसी के सामने सवाल है। इस बात की चर्चा तेज हो गई है कि Congress अमरोहा लोकसभा सीट पर वर्तमान सांसद kunwar danish ali पर दाव खेलेगी या फिर किसी और को मैदान में उतारेगी। क्या सपा से लाइन में खड़े दावेदार Congress में शामिल होंगे या फिर Congress का ही कोई चेहरा इस सीट पर दिखाई पड़ेगा। उधर वर्तमान सांसद danish ali भी इस लिस्ट में सबसे आगे माने जा रहे हैं। कयास ये है कि बसपा से निलंबित सांसद danish ali Congress में जा सकते हैं। Congress उन पर दाव लगा सकती है। लंबे समय से उनकी Congress के नजदीकियां भी देखी गई हैं, इसलिए ये भी माना जा रहा है कि बसपा से निलंबित और Congress से नजदीकियां दानिश की राहें आसान बना रही हैं। पिछले दिनों आपको याद होगा राहुल गांधी से उनकी मुलाकात हुई थी, जब राहुल गांधी की भारत जोड़ो यात्रा चल रही थी पहली वाली, तब भी वो उसमें दिखाई पड़ रहे थे। Congress की कई यात्राओं में वह शामिल नजर आए हैं। उधर सपा के टिकट की दावेदारी जताने वालों की उम्मीदों पर पानी फिर गया है, क्योंकि गठबंधन तो अचानक से तय हुआ है। आरएलडी के गठबंधन की संभावना बनते ही सपा और Congress की जुगलबंदी शुरू हो गई थी। सूत्रों के अनुसार मौजूदा राजनीतिक परिदृश्य जो है वो गांधी परिवार के बेहद करीबियों में शुमार दानिश के नाम पर सपा मुखिया अखिलेश यादव की सहमति के साथ भी दिखाई पड़ता है। हालांकि बसपा के निष्कासन के बाद दानिश ने अभी तक किसी भी दल का दामन नहीं थामा है। ऐसे में उनके अगले कदम और Congress शीर्ष नेतृत्व स्तर से घोषित किए जाने वाले प्रत्याशियों के नाम के ऐलान को लेकर चर्चाओं का बाजार राजनीतिक गलियारों में रफ्तार पकड़ चुका है। कहा यह जा रहा है कि Congress की ओर से अमरोहा सीट पर दानिश का नाम बतौर प्रत्याशी किसी भी दिन अनाउंस हो जाएगा। दानिश भी तब पार्टी के साथ खुलकर जुड़ पाएंगे क्योंकि औपचारिक तौर पर ऐलान हो जाएगा। सपा प्रमुख अखिलेश यादव ने उनके नाम को लेकर अपनी सहमति दे दी है।
इसको लेकर सांसद danish ali फिलहाल खामोशी साधे हुए हैं। सूत्र यह भी कह रहे हैं कि मौजूदा राजनीतिक हालात पर निगाह रखते हुए उन्होंने अपनी चुनावी तैयारियों को धार देना शुरू कर दिया है, मैदान में उतरने की तैयारी में है। इधर भाजपा की बात करें तो लोकसभा सांसद ramesh bidhuri ने संसद में अमरोहा से बसपा सांसद danish ali पर आपत्तिजनक टिप्पणी की थी और संसद में बीजेपी सांसद ramesh bidhuri से विवाद के बाद ही Congress के नेता राहुल गांधी दानिश से मिलने गए थे और तभी से danish ali सुर्खियां बटोर दिखाई पड़ रहे थे। इस दौरान उनके साथ Congress के महासचिव केसी वेणुगोपाल भी थे, इमरान प्रतापगढ़ी भी थे। ये वो चेहरे थे जो राहुल गांधी के साथ दानिश के घर उनसे मिलने गए थे। दानिश की वो वीडियो भी बहुत वायरल हुआ था, तस्वीर भी बहुत वायरल हुई थी जिसमें वो भावुक हो गए थे। राहुल ने मेरा हौसला बढ़ाया है, इस तरीके की बात कह रहे थे। उन्होंने कहा था कि मुझसे इन बातों को अपने दिल से मत लगाना, अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखना। मुझे उनकी बातों से राहत मिली, अच्छा लगा और ऐसा महसूस हुआ कि मैं अकेला नहीं हूँ। danish ali का ये बयान था। इसके बाद से ही उनके Congress में शामिल होने की चर्चाएं तेज हो गई थी। इन चर्चाओं ने दानिश को अमरोहा या मुरादाबाद सीट से लोकसभा चुनाव लड़ने की सियासी हवा को भी जन्म दे दिया था। अब ऐसे में अमरोहा और मुरादाबाद लोकसभा सीट पर सियासी उथल पुथल लाजमी है। फिलहाल दोनों लोकसभा सीटों के दावेदारों की नजर दानिश पर है। बसपा से निष्कासन के बाद kunwar danish ali के Congress के टिकट पर मुरादाबाद लोकसभा सीट से चुनाव लड़ने की चर्चाएं खूब है। हालांकि खुद दानिश ने इन चर्चाओं को सिरे से खारिज किया। लगातार क्षेत्र में अपनी पैठ को मजबूत बनाए रखते हुए उन्होंने अमरोहा सीट से ही दोबारा चुनाव लड़ने का ऐलान किया था। आपको बता दें कि danish ali राहुल गांधी की भारत जोड़ो न्याय यात्रा से भी जुड़े थे, उस यात्रा का हिस्सा भी थे। अमरोहा लोकसभा सीट का इतिहास क्या कुछ कहता है ये भी आपको संक्षेप में बता दें, क्योंकि दानिश के यहां से लड़ने की बात हो रही है और इस सीट पर Congress को कैसे जीत मिलती रही है वह भी आपको थोड़ा बता दें। पिछले चुनावी आंकड़ों की बात करें तो Congress का चार बार अमरोहा लोकसभा सीट पर कब्जा रहा है। उन्नीस सौ बावन में सबसे पहले मौलाना मोहम्मद हिफजुर रहमान सांसद चुने गए। इस दौरान ये लोकसभा मुरादाबाद सेंट्रल के नाम से जानी जाती थी। इसके बाद Congress ने उन्नीस सौ सत्तावन यानी सत्तावन में दोबारा मौलाना मोहम्मद को ही उतारा और यह चुनाव भी Congress जीत गई। इस तरह मौलाना मोहम्मद हिफजुर रहमान ने भारतीय जनसंघ के उम्मीदवार मोटाराम को यहां से हराया था। इतना ही नहीं, उन्नीस सौ बासठ में तीसरी बार मौलाना मोहम्मद लोकसभा के लिए यहां से चुने गए थे। इस दौरान उन्होंने जनसंघ के हरदेव शाही को हराया था। उन्नीस सौ बासठ के चुनाव के दौरान वह अपने इलाज के लिए अमेरिका गए हुए थे और अमरोहा की जनता ने उन्हें उनकी गैर मौजूदगी में सांसद चुना था। साल उन्नीस सौ चौरासी में Congress के प्रत्याशी बनकर रामपाल सिंह सांसद चुने गए। यहीं से उन्होंने अपने प्रतिद्वंदी निर्दलीय उम्मीदवार इशरत अली अंसारी को हराया था। देखा जाए तो उन्नीस सौ चौरासी के बाद से Congress अमरोहा लोकसभा क्षेत्र में अपना अस्तित्व तलाश रही है। इससे पहले उन्नीस सौ सतहत्तर में भारतीय लोकदल के उम्मीदवार चंद्रपाल सिंह से Congress के प्रत्याशी सत्तर अहमद को हार का सामना करना पड़ा था, जबकि उन्नीस सौ नवासी यानी नवासी में जनता दल के प्रत्याशी हरगोविंद सिंह के सामने Congress प्रत्याशी खुर्शीद अहमद ने हार देखी थी।
उन्नीस सौ नवासी यानी उन्नीस सौ नवासी के बाद से Congress प्रत्याशी अपने प्रतिद्वंदी प्रत्याशियों की टक्कर नहीं संभाल पाए और लगातार हार का मुंह देखते रहे। सपा का प्रदर्शन अगर देखा जाए तो अमरोहा में बहुत खास वैसे रहा नहीं है। सत्रह बार हुए लोकसभा चुनाव में उन्नीस सौ छियानवे में ही सपा के प्रताप सिंह ने यहां से जीत दर्ज की थी। अमरोहा की सीट का जो इतिहास है वो हमेशा Congress के पक्ष में रहा है, इसलिए भी Congress से यह सीट उन्हें मिली है। अब kunwar danish ali को लेकर खूब चर्चाएं हो रही हैं। अमरोहा सीट भी वीआईपी सीट इसलिए भी हो जाती है क्योंकि दानिश बीजेपी के विधूड़ी जो हैं उनके सदन में जो बयान उनके खिलाफ उन्होंने दिया था, कुछ टिप्पणी की थी, उसे लेकर ही दानिश चर्चा में आए थे जब राहुल गांधी उनसे मिलने गए थे। अब देखना यह है कि इस सीट पर Congress कैसे दाव खेलती है या danish ali के रूप में ही यहां से अपना सियासी जो एक तरीके से कह लीजिए जो स्टैंड है वो लेती है। आप यह वीडियो सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। बाकी की खबरों के लिए देखते रहिए Khabarwala24 न्यूज़।